फिर एक पार मोदी सरकार इस पार 400 पार एई स्लोगार निये गोटा देशे प्रोचार चालाच्छे बिजेपी जादोपूर ओकोलकाता दोखिनेर बिजेपी प्तार थी प्रोचार शाभा चीलो बारुई पुरे शाभा थेके प्रिजीतो स्लोगान उठलो मोदीर कलाई चार जून को नया इतिहास रचा जाएगा और वो इतिहास क्या होगा फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार नरंग्रो मोदी माने आवेक ताके शाम निथेके एक बार देखार चोनो मोबाइले स्रिती धोरे राखार चो हाज़रों मनुशेर उप्चे पर भीर देखा जाए आब एक प्रोबोन मोदियों शाधरों मनुशेर आना उपोहारेर पालता आतिनी चिठी पाथाबेन बोलेओ को थादन यहाँ कुछ लोग बहुत प्यार से कुछ मेरे लिए पेंटिंग बना करके लिए आये हैं कुछ चित्र बना करके लिए आये हैं मेरे लिए प्रसाद है मैं हमारे साथियों करूंगा वो आपसे कलेक कर लें लेकिन मैं आपका बहुत आभारी हूँ अगर आप पीछे अपना न भारुदकरर शॉंकल पे बिजपी के बोट प्रिवार आपे दोन करिन। दाभी करिन आगमी पाच बोचोरे भारुद हबे स्कील जेवलप्मेंट हाब। मोदी सरकार को मजबुत बनाने के लिए केंद्र में सरकार बना लिए जाना चाहिए। और स्कील डेवलप्मेंट का हब बनारता देखेंगे। अब हम भारत को स्पेस में, डिफेंस में, सेमी कंड़कर में, ड्रोन और मैपिंग जैसे अनेक सेक्टर में आगे बढ़ा रहे हैं। इसका सीधा लाब हमारे नवजबान बेटे बेटियों को होगा। मोदी सरकार भारत को टूरिज्याम और टेक्स्टाइल का ग्लोबल हब बनाने में जूटी है। आने वाले पांच सालों में देश के ज्यादातर सहर बंदे भारत से जुड़े होगी होगे। आने वाले पांच साल में हम एलेक्ट्रिक बसों का एलेक्ट्रिक मोबिलिटी का विस्तार होता देखेंगे। शेश भोटेर आगे जोड़दार प्रोचार। जोनतार आश्रीर बादे जोईड मुकूरूट पे कार माथाए शेदिके ताकिये बांगला तथा देश। तमल शर्करे रिपोर्ट कालकटा नियूज।